हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ कच्चे केले की सूखी सब्जी, जो बिना हम यहाँ पर लहसुन और बिना प्याज के बनाने वाले हैं फ्रेंड, और काफ़ी टेस्टी लगता है। और कच्चा केला, पका केला तो आपको पता ही है कितने ज़्यादा विटामिन होता है फ्रेंड, कितने हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर मैं कच्चे केले की सब्जी बनाने वाली हूँ, जो काफ़ी टेस्टी बनता है फ्रेंड, और टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी काफ़ी होता है। तो यहाँ पर देखिए मैं केला ले ली हूँ कच्चा। अब इसको हमें धो लेना है, धो करके इसका हम छिलका निकाल लेंगे। तो इस छिलके को मैं फेंकती नहीं हूँ फ्रेंड, इसकी मैं चटनी बना लेती हूँ। हमारे घर में इसको फेंका नहीं जाता था पहले, इसी तरह से छिलके की चटनी बनाने बनाई जाती थी। अगर आपको चटनी इसकी चाहिए तो ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा, मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ऐसे तो शॉर्ट्स वीडियो में बना रखी हूँ, इसकी चटनी की रेसिपी शेयर कर रखी हूँ, बट लॉन्ग नहीं बनाई। यहाँ पर देखिए सारे मैं छील ली हूँ। उसके बाद एक बीच में हम यहाँ पर चीरा लगाएंगे और चीरा लगाने के बाद इसको हमें थोड़ा मोटा मोटा कट कर लेनी है फ्रेंड, पतला नहीं करेगा, थोड़ा मोटा मोटा आपको कट कर लेनी है। देखिए इस तरह से, जिस तरह से आपको वीडियो में दिख रहा है उसी तरह से मोटा मोटा कट करने के बाद यहाँ पर साथ के साथ पानी में डाल देंगे, नहीं तो ये काला बहुत जल्दी पड़ जाता है। यहाँ पर एक बर्तन में मैं पानी अलग से बैठा रखी हूँ गर्म होने के लिए। पानी जैसी गर्म हो जाएगा इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर, और यहाँ पर डाल देंगे नमक, सॉल्ट। अब इसमें हम एक बॉयल आने देंगे। यहाँ पर हल्दी डालने की वजह से थोड़ा सा बॉयल आया तो पानी लाल लाल सा दिखने लगा फ्रेंड। अब इसमें हम डाल देंगे पानी से निकाल करके कटा हुआ केला। अब इसको हमें कितना पकाना है मैं आगे आपको बताती हूँ। इससे पहले मैं आपको याद दिला देती हूँ फ्रेंड, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए, आप लोग लाइक करने में कंजूसी करते हैं। यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा और जरूर कमेंट्स करके बताइएगा आपकी मेरी रेसिपी कैसी लगती है। यहाँ पर देखिए केला हमें हाफ कुक करना है, यानी कि पूरा नहीं पकाना है फ्रेंड, आधा ही पकाना है। और नहीं तो ज्यादा अगर पक जाएगा ना तो मैसी मैसी सा सब्जी बन जाती है, यानी कि सब्जी के जगह भरता फिर बन जाएगा जब इसकी आप सब्जी बनाइएगा। तो यहाँ पर देखिए एक जाली वाला बर्तन में निकाल ली हूँ ताकि पानी इसका अच्छी तरह से निकल जाएगा और ये ठंडा भी हो जाएगा। तो इसको हमें ठंडा कर लेनी। यहाँ पर एक कढ़ाई बैठा दी है, सरसों तेल डाले हैं और तड़के में थोड़ा सा हींग डाली हूँ और थोड़ा सा मैं यहाँ पर मस्टर्ड सीड डाल रही हूँ, यानी कि सरसों दाना, थोड़ा सा क्यूमिन सीड्स, जीरा डाली हूँ और टर्मरिक पाउडर, हल्दी पाउडर डाल रही हूँ यहाँ पर, और थोड़ा सा मैं यहाँ पर डाल रही हूँ काश्मीरी रेड चिली पाउडर। एक कलर भी आता है, इसे हल्का तीखा भी होता है। थोड़ा सा डाल रही हूँ कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर। इसको हमें मिक्स कर लेना है। अब ये बॉयल किया हुआ जो हमारा केला था ये भी ठंडी हो गई है, ठंडी करके ही डालिएगा तो बहुत ही टेस्टी बनता है सब्जी। अब हम मसाले और तेल के साथ इसको एक दो बार चला करके मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम मीडियम टू लो रखेंगे। यहाँ पर जब मैं मसाला डाल रही थी तो गैस को बंद कर दी थी क्योंकि ड्राई मसाले ना बहुत जल्दी जलने लगते हैं। अब हम दोबारा से गैस को जला लिए हैं। इसको एक दो मिनट के लिए इसी तरह से मैं लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लूंगी ताकि ये बहुत क्रिस्पी बन जाए। यहाँ पर मैं एक दो मिनट चलाने के बाद एक बार ढक दे रही हूँ, यानी कवर कर दे रही हूँ। एक मिनट के लिए मैं ढकी थी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा ना अदरक ले ली हूँ, क्योंकि इसमें मैं लहसुन अदरक का पेस्ट नहीं डाल रही हूँ। किसी कारण मैं यहाँ पर आज बिना अनियन गार्लिक के सब्ज़ी बना रही हूँ फ्रेंड तो सिर्फ़ मैं यहाँ पर अदरक डाली हूँ। आप लहसुन, अदरक, प्याज दोनों तीनों डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आज नहीं डाल रही हूँ, बिना उसके बिना ही बना रही हूँ। एक मिनट के लिए फिर से मैं इसको ढक दी थी मीडियम फ्लेम पे और बीच बीच में आपको देखते रहना है कि जल तो नहीं रही है सब्ज़ी और चलाते रहना है। यहाँ पर देखिए बहुत ही क्रिस्पी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है फ्रेंड। और हम लास्ट में थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल रही हूँ, यानी कि मैंगो पाउडर डाल रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा सा डालिएगा, नहीं तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा आप गरम मसाला साथ में डाल दीजिए। और यहाँ पर मैं नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने जब टेस्ट किया था तो नमक ऑलरेडी इसमें जब पानी में बॉईल कर रही थी तो इसमें ज़्यादा पानी में पड़ गया था तो इसमें अच्छी खासी नमक जना रही थी तो मैं अलग से नहीं डाली हूँ सॉल्ट। और लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दे रहे हैं, इसको हम अब निकाल लेते हैं खाने के लिए। काफ़ी टेस्टी लगता है फ्रेंड, एक बार ज़रूर बनाइएगा। और रोटी के साथ भी अच्छी लगती है और दाल चावल के साथ भी आप इस तरह से सूखी सब्ज़ी बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा।